नमस्कार, सुप्रभात दोस्तों। जब जब सर्दियाँ आती हैं, जैसे ही नवंबर का महीना आता है, भारतवर्ष में और कोई मुद्दा बड़ा हो ना हो, दिल्ली का पॉल्यूशन का मुद्दा बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है। अब दिल्ली का पॉल्यूशन क्यों ज़्यादा बड़ा हो जाता है कि भैया दिल्ली भारत की कैपिटल है, वहाँ बहुत ज़्यादा हाई प्रोफाइल के लोग भी रहते हैं, पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है। साथ ही साथ अगर वैश्विक स्तर पर पॉल्यूटेड सिटीज़ में देखा जाए तो दिल्ली उनके टॉप 15 में घूमता ही रहता है। बाकी जब रैंकिंग आती है तो पता नहीं किस रैंकिंग में रहता है, लेकिन पॉल्यूशन में दिल्ली ऊपर रहता है। अब कई बार चर्चाएँ होती हैं कि भैया ये पॉल्यूशन जो है ये हो क्यों रहा है, तो इन पॉल्यूशन के कारणों में से एक बहुत बड़ा प्रमुख कारण बताया जाता है कि जो किसान हैं वो अपनी जो पराली है उसको जलाते हैं। तो इस बार-बार इस बात को सुन के सुप्रीम कोर्ट ने न केवल मीडिया हाउसेस को बल्कि जो सेंटर और स्टेट के जो एफिडेविट्स हैं उनको भी एक बहुत बड़ी लताड़ पिलाई है। अब क्या चर्चा की, क्यों लताड़ पिलाई, इसके अलावा उसने क्या कहा, इन सभी बातों की चर्चा करेंगे। नाम है मेरा ऋषि सुधांशु पांडे, प्राउड इंडियन, और बाकी की तरह हमेशा की तरह बाकी सब बातें बेमानी है, बट हाँ आपके सवालों के लिए मेरे दरवाजे हमेशा खुले हैं, चाहे वो किसी सिविल सर्विसेज की तैयारी हो, UPSC की हो, SSC की हो, इवन एनडीए और सीडीएस से रिलेटेड भी सवाल मैंने आ, सवालों के जवाब मैं दे रहा हूं, तो आप उनसे रिलेटेड सवाल पूछ सकते हैं, पर्सनल सवाल भी पूछ सकते हैं। चलिए अब चलते हैं न्यूज़ की तरफ। न्यूज़ से पहले मैं बता दूं UPSC के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि अर्बनाइजेशन यानी शहरीकरण and their problems and their remedies, शहरीकरण, उनकी समस्या और उनके रक्षोपाय की जब बात करें तो कहीं ना कहीं पॉल्यूशन एक बहुत बड़ी समस्या है जो शहरीकरण और अर्बनाइजेशन से रिलेटेड है। तो वहां न केवल आप इसको एक एग्जाम्पल के रूप में कोट कर सकते हैं, बल्कि इस पे डायरेक्ट क्वेश्चन भी बन सकता है, इस बार के मेंस में भी ये क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं जीएस पेपर 2 में, तो गवर्नमेंट पॉलिसीज और arising out of their design and implementation, कि भाई पराली जलाने से संबंधित एक स्कीम भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने शुरू की थी 2018-19 में, कि भाई वो चाहती थी कि जो किसान है पराली न जलाकर उसकी जगह कुछ और उसका उपयोग कर लें। तो वो पॉलिसी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, उसके क्या इम्प्लीकेशन है, किस तरीके की डिजाइन है, क्यों वो सक्सेसफुल नहीं हो पा रही है, इस तरीके के भी क्वेश्चन 5 साल या 3 साल के गैप के बाद पूछे जाते हैं कि भाई इस पॉलिसी को 3 साल या 5 साल हो गए, अब आप इस पे क्या उपाय करवाना चाहते हो, क्यों सक्सेसफुल नहीं हुई, टाइप से इस तरीके के सवाल बनते हैं। न्यूज है, अच्छा क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मैं दे देता हूँ कि what are the reasons and cause of rising air pollution in Delhi. <clears throat> तो एक उदाहरण तो आपके पास है ही। Enumerate the measures taken by government in this direction and their efficacy. तो इस प्रश्न में 3-4 रीजन हो गए कि रीजन और कॉस्ट बतानी है आपको पॉल्यूशन की, गवर्नमेंट ने क्या-क्या स्टेप्स लिए हैं उसको एन्यूमरेट करो, मतलब नंबर वाइज लिखो। ऐसे एन्यूमरेट का मतलब होता है नंबर डाल के 4 या 5 या 6 स्टेप्स जो भी लिखे हैं, और उनकी प्रभावोत्पादकता भी बताओ कि एफिकेसी कितनी हो उन स्टेप्स की, और इन इन द एंड कंक्लूजन और वे फॉरवर्ड आपको बताना है। खैर लाइव लॉ की रिपोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि people in 5-star hotels blaming farmers, no action against gas guzzling hi fi car. Supreme court ने Delhi pollution केस में कहा है कि भैया आप 5-star hotels में बैठ के, आप मीडिया हाउसेज में बैठ के, डिबेट्स में बैठ के आप सारा आरोप farmers पे लगा देते हो, किसानों पे लगा देते हो, लेकिन जो ये गैस गजलिंग का मतलब होता है जिनकी फ्यूल बहुत ज़्यादा फ्यूल लेती है और बहुत pollution करती है, बड़ी बड़ी महंगी महंगी जो गाड़ियाँ होती हैं उन्हें गैस गजलिंग गाड़ियाँ कहा जाता है। हाई फाई कार से महंगी गाड़ियाँ हैं जिनमें बहुत ज़्यादा डीजल पेट्रोल डलता है और जिनसे बहुत ज़्यादा pollution होता है, उनके बारे में कभी कोई चर्चा क्यों नहीं करता? ये सुप्रीम कोर्ट ने सवाल न केवल पूछा है बल्कि लताड़ भी लगाई है। टाइम्स ऑफ इंडिया ने भी इसी चीज को इस कवर किया है कि भैया people sitting in 5-star hotels वो अक्यूज कर रहे हैं farmers को। बिजनेस स्टैंडर्ड ने भी इसी, अ, न्यूज को कवर किया है और भी the economics times है उसने भी इसको कवर किया है। कहा क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को कहा कि भैया जो बेचारे फार्मर हैं उन्हीं को स्टबल बर्निंग यानी पराली जलाने के लिए आप आरोप लगाते रहते हो, pollution क्राइसिस जब भी एनसीआर में था तब तब, लेकिन जो लोग 5-स्टार फैसिलिटी में बैठे हुए हैं वो दिल्ली के बारे में इस तरीके की अक्यूजिंग लगाते रहते हैं विदाउट उनको पता भी नहीं कि जो किसान हैं उनकी क्या-क्या समस्याएं हैं, किसानों की क्या-क्या परेशानियां, किसानों की क्या-क्या प्लाइट्स हैं। अपेक्स कोर्ट ने यह भी कहा कि भैया हाई फाई कार और गैस गजलिंग जो, अ, गाड़ियां हैं उनके बारे में भी आप चर्चा करो, वो भी दिल्ली की रोड पे चल रही हैं और वो भी बहुत ज़्यादा pollution बढ़ा रही हैं। साफ-साफ उन्होंने ये भी कहा कि सभी एफिडेविट जो हैं वो ट्रांसपोर्टेशन को एक pollution का सोर्स बनाते हैं, बताते हैं। तो भैया उस ट्रांसपोर्टेशन की भी बात करो आप, आप उसकी जगह कुछ बेटरमेंट की बात करो, आप उसकी जगह ग्रीन एनर्जी की बात करो। आप उन गाड़ियों की चर्चा कभी करते ही नहीं, ना आप उन गाड़ियों को बंद करने की बात करते हैं, ना उन गाड़ियों को सुधारने की बात करते हैं। हर बार उंगली किसकी तरफ चली जाती है? किसान की तरफ। भैया ये तो सही नहीं है। आप किसान की समस्या को भी समझो ना यार, किसान के पास विकल्प होगा तो कोई किसान, वही बात है कि कोई किसान देश का बुरा कभी नहीं चाहता, उसके पास विकल्प होना चाहिए। अगर विकल्प नहीं है तो वो उसकी मजबूरी, और मजबूरी के आधार पर किसी को किसी चीज का आरोप नहीं लगाया जा सकता। ये एथिक्स का कॉन्सेप्ट है। फ्रीडम ऑफ विल, स्वात-, संकल्प की स्वतंत्रता बहुत ज्यादा आवश्यक है। खैर, जो लोग 5 स्टार में बैठे हैं, 7 facilities in Delhi keep on accusing farmers, have you seen their earnings per land holdings? यार किसान कितना कमाते हैं भैया, बेचारों के पास कई सूदखोरी की, ठीक है, जो गिने चुने 10% किसान हैं जिनके पास, अ, बहुत ज़्यादा मनी है उनकी बात नहीं कर रहे, लेकिन 80 टू 85% जो किसान हैं जिनकी लैंड होल्डिंग बहुत कम है उनकी चर्चा करेंगे ना हम। उन किसानों के बारे में सोचो, वो ये जो मशीन है जिनकी आप चर्चा कर रहे हो, जिनको आप बता रहे हो, वो कैसे लाएंगे? उनको कुछ रिबेट दो, इंटरेस्ट दो। वो मीडिया हाउसेज में जो डिस्कशन में पैसा लग रहा है ना, उससे बेटर है कि उसे farmers को ट्रांसफर कर दिया जाए, क्योंकि वो एक उपाय है कि भैया ये डिबेट की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको कि अगर वो पैसा इधर ट्रांसफर कर दोगे, उन किसानों को दे दोगे, जिससे वो मशीन आ जाएगी। इस तरीके के इनोवेटिव सॉल्यूशन लेना नहीं चाहते, क्योंकि मीडिया हाउस तो अपनी बंसी बजाना चाहते हैं और मीडिया हाउस अपने काम को पूरा करना चाहते हैं।
ये साहब डी वाई चंद्रचूड़ जो साहब हैं उन्होंने इस चीज़ को कहा। इसके अलावा बात है कि हर साल, मैं पहले भी शुरुआत इसी चीज़ की थी कि जब भी Delhi चौक होती है तब हमें इनिशिएटिव लेना ही लेना पड़ता है। और फिर उनके साथ उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा कि अभी दिवाली पे हमने बैन कर दिया था पटाखों को, भैया ये बताओ कि कितने पटाखे बैन हुए, क्या एक भी पटाखा नहीं चला? और अगर पटाखा चला तो फिर स्टेट गवर्नमेंट यानी Delhi गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया क्या? जबकि हम चीज़ें बैन कर चुके हैं, आप हमारे पास तुरंत आ जाते हो कि साहब बैन कर दो, साहब बैन कर दो, हमने बैन तो कर दिया, अरे उसको इंप्लीमेंट कौन करेगा? एग्जीक्यूटिव तो इंप्लीमेंट करेगी उसको, whether it is stable executive executive और अनस्टेबल, जो अस्थायी कार्यपालिका है अस्थायी कार्यपालिका है, करना तो काम उसी का है, हम तो केवल आदेश दे सकते हैं। हम ही थोड़ी कि डंडा ले लेके जाके बोलेंगे हर किसी को नहीं बंद करो बंद करो बंद करो। आप आता आ तो जाते हो हमारे पास कि भैया पटाखे बंद कराओ। इस तरीके की भाषा बहुत सुप्रीम कोर्ट ने बहुत लताड़ लगाई, क्योंकि बार बार किसानों पे आरोप लगा दिया जाता है जो कि सही नहीं है। अपने फायदे के लिए किसी मासूम को इस तरीके से बोलना अच्छी बात नहीं है, इट्स नॉट एथिकल. इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जितने भी एफिडेविट है, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ट्रांसपोर्टेशन को एक बहुत बड़ा पर्यावरण प्रदूषण का सोर्स बनाते हैं, तो आप उस पर क्यों नहीं ध्यान देते? उस गैस गजलिंग जो हाई फाई कार्स हैं, आप कह रहे हैं कि आप you will encourage people to stop it. आपने कहा कि आप ये pollution गाड़ियों से जो फैल रहा है उसको बना बढ़ाने से रोकेंगे। उनका सवाल है कैसे रोकेंगे और किस तरीके से एनकरेज करेंगे और कौन मानेगा आपकी बात? आप वो तरीका तो बताओ। आप बस कही जा रहे हो कि हम ऐसा करेंगे, हम ऐसा, हम ऐसा करेंगे, हम ऐसा करेंगे। हो कब रहा है, कब क्या कैसे कर रहे हो? तो ये सारे सवाल जो है सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही स्ट्रिक्टली पूछे। And Delhi pollution is every year, every year मेरे को अच्छी तरह याद है, हर साल पिछले पाँच आठ सालों में इस तरीके का क्वेश्चन रेज होता ही होता है और हर बार बेचारे पराली जलाने वाले जो किसान हैं उन पर क्वेश्चन रेज कर दिया जाता है। लेकिन हम रूट कॉज नहीं समझ रहे। रूट कॉज के साथ साथ Delhi के स्ट्रक्चर को भी बदलना पड़ेगा। इसके साथ ई एनर्जी, जो ग्रीन एनर्जी की बात की जा रही है, जो गाड़ियों की बात की जा रही है, गाड़ियों को कम करो, पब्लिक ट्रांसपोर्ट वैसे ही इतना सक्सेसफुल है, उसको और बढ़ाने की बात करो ना आप। आप गाड़ियों को जैसे अलग अलग ऑड इवन सिस्टम था उसको भी कभी कभी लागू करना पड़ सकता है, उसको एक पॉलिसी डिसीजन लो ना कि भैया ऐसा होगा तो ऐसा ही करेंगे। हमारे यहाँ क्या है कि जब हमारा दम घुटने लगता है ना <clears throat> तब हम चीज़ों में बदलाव शुरू करते हैं। दूरदर्शिता जो चीज़ है कि पहले से कि भैया अक्टूबर में पता कर लो कि यार नवंबर में सिचुएशन आने वाली है, नवंबर से पहले ही किसानों को भी बोल दो ना जाके कि साहब ये ये मैकेन मशीन्स है, आपको एक महीने के लिए उधार दी जाती हैं, फिर इस बहुत कम कीमत पर उपलब्ध कराई जाती हैं, आप अपना काम करो, इधर pollution पे कंट्रोल करने के लिए ऑड इवन चला दो, इसके अलावा जो ग्रीन एनर्जी उसका सॉल्यूशन उपटा लो। ये कई सारे सॉल्यूशंस हैं जो हमें पहले शुरू करने पड़ेंगे। बस बात इतनी सी है, हम ऑन द स्पॉट जाके ही अपना जब वो बात है ना चोक कर जाते हैं तब हम सॉल्यूशन देखते हैं। यही समस्या है। आई होप आप जैसे लोग जो सिविल सर्वेंट बनेंगे इन चीजों में सुधार करेंगे। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।